नमस्ते दोस्तों, अगर आपको फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में बिजनेस करना है तो उसमें रिटेल कर सकते हैं, होलसेल, मेडिकल डिवाइसेस एक्सपोर्ट कर सकते हैं, उसमें बहुत सारे और भी बिजनेसेस हैं। लेकिन मोस्टली जो बिजनेसेस आपको बहुत सारे लोग करते हैं आपके नज़दीकी एरिया में भी, तो वो रिटेल है और ये होलसेल है। तो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में अगर आपको होलसेल बिजनेस करना है तो उसके लिए बहुत सारी चीज़ें ध्यान में रखनी ज़रूरी है। तो पहले तो ये बात है कि आपको होलसेल करना है तो उसमें कौन सा होलसेल करना है और उसमें वो अलग अलग जो होलसेल रहते हैं उसमें डिफरेंसेस क्या है और उस पर आप कंपनी रखेंगे तो वो कौन सी कंपनी रखेंगे और डिस्ट्रीब्यूटरशिप किस तरीके की होती है, डायरेक्ट होती है और कुछ होती है। अगर डायरेक्ट डिस्ट्रीब्यूटरशिप होती है तो वो किस तरीके से आप पा सकते हैं और उसमें आपको अलग अलग लोग रखने पड़ते हैं क्योंकि ये सेल्फ एम्प्लॉयमेंट का काम नहीं है। इसके लिए ज़रूरी है कि कौन कौन सी वर्कफोर्स रखेंगे और अलग अलग टेक्नोलॉजी यूज करके आप किस तरीके से कस्टमर बढ़ा सकते हैं। तो ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेंगी। इस वीडियो को ये ये सेकंड मॉड्यूल जो हमारे Digital course का है, इसके सेकंड मॉड्यूल का ये शॉर्ट वीडियो है जहां पे मैंने इस सारे कोर्स टॉपिक्स को कवर किया है। नमस्ते दोस्तों, मैं आपका दोस्त Amit, आप सबका मेरे YouTube channel thingsbyamit में हार्दिक स्वागत। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो एक्चुअली होलसेल अगर आपको करना है तो अलग अलग तरीके के होलसेल होते हैं। इसमें से पहला है Allopathic wholesale. Allopathic wholesale क्या है, वो होलसेल आपको पेटेंटेड मेडिसिन यहाँ पे होते हैं, जो भी स्टैंडर्ड मेडिसिन, मतलब जिसके लिए मार्केटिंग टीम रखी जाती है, जो डॉक्टर्स को कॉल करते हैं और डॉक्टर्स के प्रिस्क्रिप्शन थ्रू ये मेडिसिन आते हैं। उसमें से टॉप कंपनी सिप्ला, अल्केम, लुपिन, ज़ायडस कैडिला, टोरेंट, ये कंपनीज आप देख सकते हैं, मतलब आपको अंदाजा आ जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है Generic कंपनी। Generic डिस्ट्रीब्यूटरशिप अगर आपको करना है तो उसके लिए वो रहते हैं नॉन पेटेंटेड मेडिसिन, लेकिन डिफरेंस क्या रहता है, ये प्रिस्क्रिप्शन पे नहीं आते मोस्टली क्योंकि इसकी कोई मार्केटिंग टीम रहती नहीं है। उसके बाद ये मेडिसिन से सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, डिफरेंस है एलोपैथिक में और जेनरिक्स में कि इसमें ज़्यादा मार्जिन प्रोवाइड किया जाता है। एलोपैथिक का मार्जिन एट परसेंट है, तभी Generic का मार्जिन लगभग फोर्टी फिफ्टी परसेंट से अब हो जाता है। उसके बाद सर्जिकल, मतलब हॉस्पिटल्स में जो इक्विपमेंट्स जो होते या फिर मेडिकल स्टोर में भी जो मेडिकल डिवाइसेस या सर्जिकल इंस्ट्रूमेंटेशन होते वो प्रोवाइड करने का काम करते हैं सर्जिकल डिस्ट्रीब्यूटर्स। उसमें फिर भी पेशेंट से डे टू डे केयर में जो मेडिकल डिवाइसेस यूज होते हैं वो भी सर्जिकल डिस्ट्रीब्यूटर्स प्रोवाइड करते हैं। उसमें से बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट आपको हॉस्पिटल जो आप या रिटेलर्स या गवर्नमेंट्स की वेरियस टेंडर्स में भी आप यहाँ पे सप्लाई कर सकते हैं हॉस्पिटल्स को। उसके बाद नेक्स्ट डिस्ट्रीब्यूटरशिप है आयुर्वेदिक। आयुर्वेदिक के वेरियस फॉर्मुलेशन यहाँ पे आते हैं। Homeopathic के लिए अलग Homeopathic डिस्ट्रीब्यूटर आते हैं और F M C G fast moving consumer goods, मतलब कॉस्मेटिक्स प्रोडक्ट जहाँ पे personal care, oral care, baby care, ये सारे प्रोडक्ट्स आते हैं। उसके बाद ये आ, ये तो हो गया सारे डिस्ट्रीब्यूटरशिप के बारे में। अब पहले सबसे इंपॉर्टेंट है आपको इसमें डिस्ट्रीब्यूटरशिप में कितने डिस्ट्रीब्यूटर डिस्ट्रीब्यूटर के टाइप है। एक तो डायरेक्ट है और दूसरा है ट्रेड कटिंग। अगर आपको स्टार्ट करना है तो आपको ट्रेड कटिंग में करना पड़ेगा, लेकिन अगर आप ट्रेड कटिंग करते हैं तो इंपॉर्टेंटली ये है कि आप ट्रेड कटिंग में आपको मार्जिन कम मिलता है, एट परसेंट मार्जिन मिलता है, टेन परसेंट और ऑन एवरेज मार्जिन रहता है। डायरेक्ट डिस्ट्रीब्यूटरशिप किसी कंपनी की लेनी है तो क्या प्रोसीजर है? तो सबसे इंपॉर्टेंटली आपको कंपनी का सेल अच्छा बढ़ाना होगा। जब मान लीजिए आपके एरिया में डायरेक्ट डिस्ट्रीब्यूटर है, वो महीने का दस लाख सेल करता है और आप अंडर कटिंग है, ट्रेड कटिंग करते हैं, तो उसमें क्या रहता है, आप तीन लाख चार लाख करते हैं, लेकिन आपने भी दस लाख सेल कर लिया या दस लाख से ऊपर सेल कर लिया, हो होता है, ये पॉसिबल होता है, क्योंकि यहाँ पे क्या है, डायरेक्ट डिस्ट्रीब्यूटरशिप भी बहुत है, ऐसा नहीं है कि एक ही है, ठीक है, बहुत सारे डायरेक्ट डिस्ट्रीब्यूटर भी होते हैं। तो अगर आपने हर एक रिटेलर पे अच्छा फोकस किया, रेट्स अच्छे दिए, स्कीम्स अच्छी दी, तो डेफिनेटली यहाँ पे सेल होता है। और आपका सेल मान लीजिए दस लाख है ना, तो आपने उसमें से आठ नौ लाख भी किया, कंसिस्टेंटली किया चार पाँच महीने, तो आप कंपनी को डायरेक्टली अप्रोच कर सकते हैं। लेकिन इसको टाइम लगेगा, ठीक है, आपने स्टार्ट कर लिया एक दो साल में नहीं होगा, इसको चार या पाँच साल लगेंगे, उसके बाद आप यहाँ इस सेल तक पहुंचेंगे, क्योंकि आपके कॉन्टैक्ट्स बढ़ जाते हैं, आपकी सर्विसेज बढ़ जाते हैं, आपको रेट्स भी अच्छे होते हैं, आपको भी मार्केट का अंदाजा रहता है। तो इसके लिए लगभग चार पाँच साल के बाद आप कंपनी को अप्रोच करेंगे। कैसे अप्रोच करेंगे? उसकी मार्केटिंग टीम जो है, मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव, उनसे कॉन्टैक्ट कीजिए, वो उनके R S M, Z S M, general manager को कॉन्टैक्ट करेंगे, वो कंपनी आपकी प्रोफाइल देखेगी, कंपनी आपकी सेल देखेगी, कंसिस्टेंसी देखेगी, सर्विसेज देखेगी और कंपैरिजन देखेंगी कि डायरेक्ट डिस्ट्रीब्यूटर आप में आप में कितना अच्छी तरीके से आपने सेल लेके आए। क्योंकि जब आपके पास कंपनी का सपोर्ट नहीं रहता, मार्केटिंग टीम का सपोर्ट नहीं रहता, लेकिन फिर भी आप सेल करते हो, तो कंपनी डेफिनेटली सोचती है आपके बारे में। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं आपको डायरेक्ट डिस्ट्रीब्यूटरशिप मिलने में। तो अगर आपको डायरेक्ट डिस्ट्रीब्यूटरशिप चाहिए किसी भी एरिया, मतलब Allopathic हो, Generic हो, Surgicals, मतलब यहाँ पे सारी जगह पे इस तरीके की प्रोसीजर रहती है। लेकिन मोस्टली क्या होता है, Surgicals में आपको स्टॉक सुपर स्टॉकिस्ट रहते हैं और बाकी जगह पे सी एंड एफ्स रहते हैं, कैरी एंड फॉरवर्डिंग एजेंट्स, ठीक है। तो ये मतलब मोस्टली पॉसिबल रहता है तीन चार सालों में, लेकिन एफ एम सी जी में थोड़े ज़्यादा साल लग सकते हैं, क्योंकि आपकी इन्वेंट्री भी इतनी मैनेज हो नहीं पाएगी। और मोस्टली क्या रहता है कि वो मिनिमम ऑर्डर की एक क्राइटेरिया रहती है एफ एम सी जी में बहुत सारी कंपनीज की, लगभग दस लाख का स्टॉक चाहिए, पंद्रह लाख का स्टॉक कंपलसरी चाहिए, इस तरीके की कुछ रिक्वायरमेंट्स रहती है। इसके लिए वो फुलफिलमेंट करनी पड़ती है, थोड़ा कैपिटल भी ज़्यादा रहता है, कंपनी वाइज डिफर है, बट एफ एम सी जी में मोस्टली कैपिटल थोड़ा ज़्यादा रखता है as compare to the other distributors. तो इस तरीके से आप डायरेक्ट डिस्ट्रीब्यूटरशिप पा सकते हैं। नेक्स्ट फोकस, इंपॉर्टेंट है कि होलसेल स्टार्ट करने से पहले आपको कौन कौन सी चीज़ों पे ध्यान देना है। पहला है लॉन्ग टर्म गोल और दूसरा शॉर्ट टर्म गोल। अब लॉन्ग टर्म गोल मतलब मल्टीपल बिजनेस स्ट्रेटेजी, मतलब पाँच साल के बाद आपको क्या करना है, सिर्फ होलसेल में रहना है या थर्ड पार्टी करना है, एक्सपोर्ट करना है, गवर्नमेंट्स को आ, मतलब अलग अलग orders invoices through tender through देने हैं हॉस्पिटल्स को उनके। और शॉर्ट टर्म गोल क्या है, शॉर्ट टर्म गोल पहला गोल है कि डायरेक्ट डिस्ट्रीब्यूटरशिप आपको मिलना, दूसरा है मोनोपोली क्रिएट करना, ये गोल रहने चाहिए। अब ये तो हो गया आप डायरेक्ट डिस्ट्रीब्यूटरशिप आप किस तरीके से ले सकते हैं ये मैंने बताया, लेकिन इंपॉर्टेंटली कोई भी डिस्ट्रीब्यूटरशिप आप करना चाहते हैं ना तो इसमें आपको कंपनीज कौन कौन सी लेनी है ये पहले डिटरमाइन करना डिटरमाइन करना पड़ेगा। तो उसमें मैं आपको टॉप रनिंग कंपनीज बताता हूँ। एलोपैथी करना है आपको तो Cipla, Alkem, Lupin, Zydus Cadila, doctor Reddy, Sun Pharma, ये कंपनीज मोस्टली है। फिर आयुर्वेदिक में बैद्यनाथ, शारंगधर, संतुलन, चरक, सांडू, ये कंपनी मोस्टली रनिंग है। फिर Homeopathic में एडेल, डॉक्टर रेकवर्क, श्वाबे, विजल, एस बी एल, ये कंपनीज मोस्टली रनिंग है। उसके बाद जेनेरिक्स में अगर बात की जाए तो Universal, Liford, Saint Michael Biotech, इसके बाद सिप्ला, अल्केम, अजंता, ये कंपनीज है। उसके बाद एफ एम सी जी में बात की जाए तो पी एन जी, पर पेटी, Hindustan Unilever, Johnson and Johnson, ये कंपनीज मोस्टली रनिंग है। तो ये मैंने कंपनी बताई जिससे आइडिया आ जाएगी कि आपको किस तरीके से स्टार्ट करनी है, कौन सी कंपनीज लेनी है। उसके बाद आप बात करते हैं कि वर्कफोर्स की, कौन कौन से लोग लगेंगे आपको, कॉल ऑर्डर बॉय लगेंगे और टेलीफोनिक रिप्रेजेंटेटिव लगेंगे, मैनेजमेंट टीम लगेगी और इस सभी को कंट्रोल करने के लिए एक मैनेजर लगेगा। तो आपकी वर्कफोर्स आप पे डिपेंड रहेगी कि कितने लोग रखने हैं आपको, किस तरीके से एरिया है आपका और किस तरीके से एक्सपांड करने वाले हो, कितने काउंटर्स है और आप किस तरीके से यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा सेल लेके आओगे। जितने लोग रखेंगे लेकिन उनसे इफेक्टिव काम करके लेना, ये भी काम बहुत चैलेंजिंग है, ठीक है। तो ये वर्कफोर्स हो गया। टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी मतलब आप एक खुद सॉफ्टवेयर सेल परचेस के लिए आपके पास कंपलसरी लगेगा, लेकिन उसके साथ ही जब ऑर्डर बॉयज ऑर्डर के लिए जाते हैं तो वहाँ पे उनको भी एक सॉफ्टवेयर आप दीजिए। आपको एक सजेशन है क्योंकि आने वाले समय में ऑनलाइन ऑर्डर ज़्यादा बढ़ने वाली है, तो जो होलसेलर ऑनलाइन प्रेजेंस रखता है, जिनकी ऑर्डर आप ऑनलाइन दे सकते हो या फिर ऑर्डर बॉयज के यहाँ सॉफ्टवेयर थ्रू डायरेक्टली ऑर्डर दे सकते हो, उससे क्या होगा कि ऑर्डर बॉय जो रहते हैं ना उसको स्कीम पता चल जाएगी, रेट पता चल जाएगा, उसके बाद डायरेक्टली बिल भी वहाँ पे बन जाएगा। इसके लिए एक अच्छा आसान रहता है, टाइम बच जाता है, ठीक। तो ये टेक्नोलॉजी यूज करनी ज़रूरी है। तो ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है कोई भी होलसेल स्टार्ट करने के लिए। तो ये मैंने बताई, तो ये सिर्फ टेन परसेंट मैंने पार्ट बताया, रादर नाइन्टी परसेंट पार्ट हमारे Digital course जो मैंने लॉन्च किया है pharma wholesale के लिए, इंडिया में first time digital course launch हो चुका है, जहां पे मैंने इन डेप्थ नॉलेज प्रोवाइड की गई है। तो ये सेकंड मॉड्यूल था, यहाँ पे मैंने कवर किया है factors need to be considered before starting pharma wholesale, workforce, technology and type of wholesale, ये कवर किया है, इन डेप्थ कवर किया है। अगर आपको इंफॉर्मेशन चाहिए इन डेप्थ तो आपको ये कोर्स लेना पड़ेगा। ये कोर्स पेड है, वन फोर डबल नाइन इसकी फीस है। ये अगर लेना है तो मैंने ऊपर कॉन्टैक्ट नंबर दिए nine four two three two seven two eight seven six. यहाँ पे आप online G Pay, Google Pay, PhonePe करके डायरेक्टली आपके ईमेल पे ये कोर्स आ जाएंगे। अदरवाइज रेजोपे की लिंक भी प्रोवाइड की गई है, वहां से भी कर सकते हैं। तो इसके लिए इन डेप्थ वीडियो मैंने बनाया है, ऊपर आई बटन पे लिंक प्रोवाइड की गई है, वो वीडियो आप जरूर देखिए। और डिस्क्रिप्शन में इस कोर्स की पूरी इन डेप्थ नॉलेज मैंने दी है। अब जब से कोर्स मैंने लॉन्च किया है तब से मुझे बहुत सारे होलसेलर्स के कॉल आते हैं और उनकी फेल्यूर स्टोरी वो बताते हैं, तो मैं उनको गाइड करता हूँ कि किस तरीके से वो कर सकते हैं। आपको लेना है कोर्स या नहीं नहीं लेना तो वो आप पे निर्भर रहता है। मैं किसी को फोर्स बिल्कुल नहीं करता, लेकिन आपको गाइड करना ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके लिए आपको कॉन्फिडेंस बूस्ट हो, हो यही मेरी यहाँ पे कोशिश रहती है। तो I think ये सारा कंटेंट, ये सारा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो का कंटेंट अच्छा लगता है, वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए और ढेर सारे लोगों तक ये वीडियो शेयर कीजिए। इससे क्या होगा कि बहुत सारे लोगों को हेल्प मिल जाएगी जो नए हैं, जिनको एक्सपीरियंस नहीं है, जो फेल हो रहे, ग्रोथ नहीं हो रही है pharma wholesale में, तो उन सारे लोगों के लिए स्पेशली ये मैंने कोर्स लॉन्च किया। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बी हेल्दी बी हैप्पी।